तो फाइनली KTM ने अपना Duke200 बाइक को लेटेस्ट अपडेट्स के साथ इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि इस न्यू अपडेटेड मॉडल में आपको क्या कुछ चेंजेस देखने को मिल जाती है, क्योंकि प्राइस जो है चार से छः हज़ार रुपये ज़्यादा महंगी हो गई है। तो अगर आप भी 2024 के अंदर 200 सीसी का कोई एक बाइक खरीदने की प्लान कर रहे हो तो आपको Duke200 पसंद आ सकती है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसी और नए वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे ताकि आपको हमारे ऐसे ही वीडियोस मिले सबसे पहले। तो इस फेस्टिव सीजन को देखते हुए KTM ने अपना Duke200 बाइक को अपडेट किया है और अभी आपको इस बाइक के अंदर New Color ऑप्शन देखने को मिल जाती है। तो अभी आपको Duke200 के अंदर इलेक्ट्रॉनिक ऑरेंज और डार्क गैल्वेनो जो कलर है इसमें आपको न्यू ग्राफिक्स देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको जो इलेक्ट्रॉनिक ऑरेंज कलर है इसमें आपको ऑरेंज कलर का व्हील्स देखने को मिल जाएगी, वहीं पे डार्क गैल्वेनो जो कलर है यहाँ पे आपको ब्लैक कलर का व्हील्स देखने को मिलेगा। दूसरे चेंज की अगर बात करें तो 5 इंच का टीएफटी डिस्प्ले अभी इस बाइक में दे दिया गया है। तो KTM 390 Duke जो बाइक आती है उसी के तरह अभी आपको 5 इंच का टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि एक कलर यूनिट है। और यहाँ पे आप डिस्प्ले का जो बैकग्राउंड है इसको आप चेंज भी कर पाओगे। यहाँ पे आपको speedometer, RPM meter, average fuel economy, instant fuel economy, odometer, trip meter और गियर पोजीशन इंडिकेटर जैसे कुछ बेसिक फंक्शंस देखने को तो मिलती है। साथ ही जो है अभी आपको इस बाइक में कनेक्टेड फीचर भी देखने को मिलेगा, यानी आप अपने स्मार्टफोन को इस बाइक के साथ कनेक्ट कर पाओगे और उसी के थ्रू जो है आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन का ऑप्शन भी देखने को मिल जाती है। साथ ही अभी आपको इस न्यू इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में हेलमेट पेयरिंग का भी ऑप्शन मिल जाती है, यानी जिन हेलमेट्स में आपको ब्लूटूथ का ऑप्शन देखने को मिलती है उन हेलमेट्स को आप अभी इस बाइक के साथ कनेक्ट कर पाएंगे। तो अभी ये न्यू अपडेट्स इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में देखने को मिलेगा। साथ ही जो है एबीएस मोड्स भी अभी इस बाइक में दे दिया गया है। तो अभी आपको इसमें रोड मोड और सुपर मोटो मोड ये दोनों एबीएस मोड देखने को मिल जाती है Duke200 बाइक के अंदर। साथ ही इस बाइक में जो स्विच गियर्स है उसको भी चेंज कर दिया गया है। अभी आपको न्यू टाइप के स्विच गियर्स देखने को मिलती है जो कि पहले से और भी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। यहाँ पे आप लेफ्ट हैंडल बार पे देखेंगे तो यहाँ पे टॉगल बटन एक न्यू ऐड कर दिया गया है। साथ ही मेनू बटन भी आपको मिलता है और हैजार्ड का स्विच भी अभी स्विच गियर में ऐड कर दिया गया है। साथ ही जो है फुल्ली एलईडी हेडलाइट सेटअप देखने को मिल जाएगा। फ्रंट हेडलाइट की अगर बात करें या फिर टेल लाइट की बात करें या फिर इंडिकेटर्स की बात करें, सारा कुछ आपको एलईडी में दिया गया है। साथ ही आपको एलईडी डीआरएल्स भी देखने को मिल जाती है, इसके हेडलाइट के अंदर इसको इंटीग्रेट कर दिया गया है। तो ये सारे चेंजेस आपको Duke200 बाइक में देखने को मिलेगी। इंजन के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है। प्राइस की अगर बात करें तो Duke200 बाइक का जो प्राइस है वो पहले से चार से छः हज़ार रुपये जो है बढ़ा दिया गया है। अभी इसका जो एक्सशोरूम प्राइस है वो one lakh ninety nine thousand fourteen rupees है। ऑन रोड प्राइस अगेन आपके स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है, स्टेट वाइज जो ऑन रोड प्राइस कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन two lakh thirty five thousand से लेकर टू लाख फोर्टी थाउजेंड के आसपास जो है Duke200 का प्राइस अभी आपको देखने को मिलेगा अगर हम लोग ऑन रोड की बात करें। इंजन आपको पहले की तरह देखने को मिलती है 199.5 सीसी का single cylinder liquid cooled BS6 FI engine आपको इस बाइक में देखने को मिल जाती है, जो कि 25 PS का मैक्सिमम पावर और 19.3 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है। साथ ही 6 स्पीड गियरबॉक्स आपको इस बाइक में मिलती है। सस्पेंशन भी पहले की तरह है, फ्रंट में आपको अपसाइड फॉर्क सस्पेंशन देखने को मिल जाती है और रियर में आपको एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाती है। ब्रेकिंग सिस्टम भी पहले जैसे आपको मिलती है, फ्रंट एंड रियर दोनों व्हील में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगा, साथ ही डुअल चैनल एबीएस भी आपको इस बाइक में मिल जाती है। तो KTM Duke 200 में जितने भी अपडेट्स या फिर चेंजेस किए गए हैं सारा कुछ मैंने आपको बता दिया। वैसे आपको KTM Duke 200 bike कैसा लगा कमेंट पे ज़रूर बताइए, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.